Hello and welcome to Learn and Share this is Chanchal Mangani और इंग्लिश एडुकेटर तो गाइज़ आपको क्या याद रखना है? आज मेरा नाम याद रखना है। मेरा नाम क्या है? चंचल मंगानी। अब जैसे मैंने आपको बोला मेरा नाम याद रखना है, वैसे ही एक और चीज़ बता रही हूँ, वो आपको याद रखनी है। तो जैसे कि आप जानते हैं हम आज इंग्लिश पढ़ने वाले हैं तो इंग्लिश समझने की एक ईजी ट्रिक जी हाँ वो आपको याद रखनी है। तो ट्रिक क्या है? जब भी आप कोई चैप्टर समझें या किसी की स्टोरी समझनी है आपको या किसी की सिचुएशन समझनी है तो आपको क्या करना है? ईजीली एक ट्रिक है, आपको वो चीज़ खुद पे लेनी है। एग्ज़ाम्पल जैसे ये चैप्टर है जवाहरलाल नेहरू। चैप्टर का नाम है Animals In Prison लेकिन लिखा है जवाहरलाल नेहरू ने। अब जवाहरलाल नेहरू ने साढ़े चौदह महीने देहरादून की जेल में बिताए थे और वहाँ जो भी उन्होंने देखा ऑब्जर्व किया अपने आसपास, उनके जो भी हुआ उस जेल में रहकर, जेल के जब वो बाहर निकले, उन्होंने जो भी देखा वो एक किताब में लिख डाली, अपनी आत्मकथा में वो सब कुछ लिख डाला। तो आपको एक दिन के लिए जवाहरलाल नेहरू बनना है। आपको सोचना है ऐसा कि आप जवाहरलाल नेहरू हो और आपको जेल हो गई और आपने जो भी चीज़ें जेल में देखी, सोची, समझी, वो आपने लिखी, तो आपके लिए क्या होगा, ईजी हो जाएगा चैप्टर समझना। तो जब भी इंग्लिश का कोई चैप्टर समझना हो या कोई स्टोरी समझनी हो तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें वो चैप्टर का मुख्य किरदार खुद बन जाना है, तो हम, हमारे लिए ईजी हो जाएगा वो चैप्टर या स्टोरी समझना। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा chapter. Chapter first, Animals in Prison, Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru ने लिखा है ये चैप्टर। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा चैप्टर का ओवरव्यू ले लेते हैं, इंट्रोडक्शन कि चैप्टर में अंदर है क्या। उन्होंने जो भी लिखा है इस चैप्टर में, जो भी चीज़ है उनकी आत्मकथा से ली गई है, उनकी ऑटोबायोग्राफी से ली गई है। ऑटोबायोग्राफी होती क्या है, इन्होंने अपने जीवन पर एक किताब लिखी, खुद ही लिखी, खुद के जीवन पर एक किताब लिखी, उसका, उसको हम ऑटोबायोग्राफी बोल सकते हैं, आत्मकथा बोल सकते हैं। तो इस चैप्टर में जो जो भी हम पढ़ने वाले हैं वो उनकी आत्मकथा से उठा के लिया हुआ है। जैसे अब उनकी आत्मकथा तो बहुत बड़ी थी, काफ़ी सारे पेजेस के चैप्टर्स थे उसमें, लेकिन उसमें से किसी एक चैप्टर में एक, एक पैराग्राफ ले लिया, किसी दूसरे चैप्टर का दूसरा पैराग्राफ ले लिया, ऐसे कर कर के अलग-अलग पन्नों से अलग-अलग पैराग्राफ उठा के आपको एक चैप्टर बना के दे दिया। तो जवाहरलाल नेहरू को जेल हो गई थी देहरादून में, साढ़े चौदह महीने के लिए वो देहरादून में रहे। अब देहरादून के जेल में उनको इतना छोटा सा एक कमरा दिया गया, जितना ये बोर्ड आपको दिख रहा है सिर्फ इतना ही एक छोटा सा रूम था, एक सेल था, उसको हम सेल बोल सकते हैं, जेल काल कोठरी टाइप था।
वहाँ पर रह के उन्होंने जो भी देखा, फील किया, ऑब्जर्व किया, वो उन्होंने किताब में लिख लिया। अब जैसे कि वो साढ़े चौदह महीने के लिए एक जेल में थे, तो इतने से छोटे से दायरे में उन्हें रखा गया, जहाँ पर कोई भी फैसिलिटी नहीं थी ज़्यादा, ना फ़ोन था ना टीवी। आप जानते हैं जेल में कैसा वातावरण होता है। तो वो बहुत परेशान और बहुत बोर हो जाया करते थे। तो क्या होता, उन्हें एक फैसिलिटी मिली थी देहरादून में। देहरादून के ए क्लास और बी क्लास के कैदियों को एक फैसिलिटी थी कि वो सुबह और शाम को बाहर टहलने निकल सकते हैं, क्योंकि जहाँ वो रहते थे वो इतने से दायरे में था तो वो ढंग से चल भी नहीं पाते थे। तो उन लोगों को एक विशेष अधिकार दिया था, स्पेशल प्रिविलेज जिसको हम कहते हैं, कि वो सुबह और शाम बाहर निकल के टहल सकते हैं, और टहलना भी सिर्फ सौ कदमों तक, ज़्यादा दूर तक उनको अलाउड नहीं था। तो वो बाहर निकलते और क्या देखते, साइट ऑफ हिमालयाज़। तो सुबह और शाम जब भी वो बाहर निकलते तो अपने आसपास का वातावरण देख के वो खुश हो जाया करते थे, और जो भी देखते, हिमालय पर्वत देखते, झरने बह रहे हैं वो देखते, पेड़ देखते, जो भी देखते उसको अच्छे से ऑब्जर्व करते और लिखते जाते थे। तो जो भी उन्होंने लिखा है वो हम आज इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब जैसे कि वो साढ़े चौदह महीने वहाँ थे जेल में, तो उन्होंने इतने सारे सीजन्स भी वहाँ बिताए, summer, winter, rainy, spring, autumn, सर्दी, गर्मी, बहार, पतझड़ और बारिश। लेकिन बारिश उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं थी। क्यों नहीं पसंद थी? क्योंकि बारिश में जहाँ वो रहते थे वहाँ पानी भर जाया करता था, पहाड़ों से पानी बहकर आता और उनकी जेल में भर जाता, और बारिश के साथ साथ, पानी के साथ साथ बिच्छू, सांप ये सब आते थे। तो उनको सांप और बिच्छू से बहुत डर लगता। लेकिन सिर्फ और सांप बिच्छू से डर लगता, बाकी जानवरों से वो बहुत प्यार करते थे। हाँ, वो एक ऐसे अच्छे, एक नरम दिल के, अच्छे दिल के इंसान थे कि वो हर किसी की रिस्पेक्ट करना जानते थे, चाहे छोटे से बड़ा कोई इंसान हो, जानवर हो, पक्षी हो, वो सबको बहुत दिल से रिस्पेक्ट देते थे। और उससे पता चलता है कि वो एक ऐसे इंसान थे जो जियो और जी जीने दो पर विश्वास रखते थे। तो ये हमारा छोटा सा एक चैप्टर का ओवरव्यू था। ये सब चीज़ हम चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो आइए करते हैं चैप्टर स्टार्ट। सबसे पहले पढ़ेंगे हम जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में। जवाहरलाल नेहरू 1889, 1964, ये उनका बर्थ ईयर है, ये जिस ईयर में उनकी डेथ हो गई। 90 India's first prime minister in was popular among the children as Chacha Nehru.
वो इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे और बच्चों में वो चाचा नेहरू के नाम से पॉपुलर थे बहुत। He was a man of rare sensitivity. उनका दिल बहुत अच्छा था। रेयर मतलब जब बहुत मुश्किल से कोई चीज़ पाई जाती है या बहुत मुश्किल से कोई इंसान ऐसे होते हैं जिनमें कोई ख़ास क्वालिटी होती है, ख़ास उनमें एक अच्छाई होती है, उनको हम रेयर बोलते हैं। तो बहुत ही ऐसे इंसान थे जो बहुत कम पाए जाते हैं। Educated at Harrow and Cambridge University, he became a barrister after studying national, natural science and law in and returned to India in 1921. उन्होंने हैरो एंड कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन की और वहाँ से वकील बनकर वो कहाँ 1921 में इंडिया आ गए। Deeply influenced by Mahatma Gandhi, he joined Indian politics and soon emerged as a leader of the country's youth. वो महात्मा गांधी से, जो हमारे फादर ऑफ नेशन है, उनसे बहुत प्रभावित थे और जल्दी से उन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ली और फिर यूथ में, इंडिया का जो यूथ था, हमारा युवा था, उसमें वो बहुत फेमस हो गए। However, he was not a mere politician, और वो सिर्फ पॉलिटिशियन नहीं थे, सिर्फ राजनीतिज्ञ नहीं थे, वो और भी बहुत सारी चीज़ें किया करते थे। He was also a dreamer, idealist, humanist and artist in words as well. वो सपने देखते थे बड़े-बड़े, वो आदर्शवादी इंसान थे, वो मानवतावादी इंसान थे, वो एक कलाकार भी थे। His works, an autobiography, The Discovery of India, Glimpses of World History and Letters from a Father to His Daughter are remarkable for a rare vigor and beauty. उनके ये ये काम थे, ये ये चीज़ें उन्होंने लिखी थी जिसकी वजह से वो बहुत फेमस हो गए थे। उनकी खुद की आत्मकथा, जो भी आज हम पढ़ेंगे वो इस आत्मकथा से ही लिया गया है। The Discovery of India, Glimpses of World History, जो भी लिखा गया ये सब उनके लिखे हुए बुक्स थी। They establish him as a master of English prose. और इन सब चीज़ों की वजह से वो जाने गए क्या, मास्टर ऑफ इंग्लिश प्रोज। वो उनको इंग्लिश का मास्टर बोला जाता था। While in prison before independence, he read books. Before independence, आज़ादी के पहले जब वो जेल में थे तो वो बुक्स पढ़ा करते थे। ऑब्जर्व्ड नेचर, नेचर को अच्छे से देखा करते थे। Dreamt it many times and wrote in his powerful and poetical style about all that he thought and felt. सपने देखा करते थे और अपने उनका एक अंदाज बहुत ही अलग था चीज़ें लिखने के, लिखने का पोएटिक अंदाज था। मतलब वो जो भी लिखते थे ऐसे लगता था कि वो एक कविता लिख रहे हैं, तो एक कविता लिखने जैसे अंदाज में वो सब कुछ लिखा करते थे।
His elegant poetical prose is the best captured in his autobiography. और हमें जो अंदाज़ पता लगता है कि उनका एक अच्छा कविता जैसे लिखने का अंदाज़ था, वो किससे पता पड़ता है? उनकी ऑटोबायोग्राफी से। The following extract taken from an taken from an autobiography reveals Nehru's love for nature. और इस चैप्टर में हम जो भी पढ़ने वाले हैं वो उनकी ऑटोबायोग्राफी में से लिया हुआ है और वो क्या-क्या दर्शाता है कि वो नेचर के प्रति कितने प्यार से ट्रीट करते थे नेचर को और कितने अच्छे थे नेचर के प्रति, नेचर का रिस्पेक्ट करते थे। जो भी जानवर हैं, पक्षी हैं, पेड़ हैं, सबकी वो बहुत कद्र करते थे, उनकी रिस्पेक्ट करते थे। इससे पता चलता है कि वो नेचर से, प्रकृति से कितना प्यार करते थे। It is remarkable how he derives pleasure from watching different animals and gives respect even to the tiniest animals. और इससे पता चलता है उनकी ऑटोबायोग्राफी से कि वो छोटी-छोटी चीज़ें जो नेचर में छोटी-छोटी चीज़ें वो ऑब्जर्व करते हैं, उनको देख के उनको कितना आनंद आता है, इनसे वो कितने खुश हो जाते हैं, चाहे वो बड़ी हो या चींटी जितनी चीज़ हो या चींटी हो, उनको देख के बहुत खुशी मिलती थी उसको। The piece is a wonderful example of live and let live. और जो ये पीस है, जो ये चैप्टर है, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है लिव एंड let live का, जियो और जीने दो। हमें भी ऐसा ही करना चाहिए। जैसे अगर हम कहीं बाहर जा रहे हैं तो हम रास्ते में एक कुत्ते को देख लेते हैं, हम उठा के एक पत्थर मार देते हैं, फालतू में उसको परेशान कर देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। जब तक कोई जानवर हमें कुछ नहीं कर रहा है तब तक हमें उसे कुछ भी नहीं करना चाहिए, हमें नहीं छेड़ना चाहिए। तो वो भी इसी चीज़ पर विश्वास करते थे, जब तक कोई तुम्हें नहीं छेड़ रहा है उसको तुम मत छेड़ो। तो करते हैं हमारा चैप्टर स्टार्ट। ये है चैप्टर का first paragraph. For 14 and a half months, I lived in my little cell or room in the Dehradun gaol. चौदह, साढ़े चौदह महीनों के लिए वो अपने देहरादून की जेल में, जेल में भी छोटा सा एक कमरा था, सेल था, जैसे मैंने बताया आपको, बस ये इतना, इतने से दायरे में, बोर्ड के जितने दायरे में वो रहते थे, जहाँ वो सिर्फ सो सकते हैं, आराम कर सकते हैं और कुछ भी नहीं। And I began to feel as if I was almost a part of it. और उनको ऐसा लगा कि मैं उस जेल का ही एक पार्ट हूँ, क्योंकि इतना समय से वो वहाँ रह रहे थे, तो उन्हें ऐसा लगा कि मैं यहीं का ही पार्ट हूँ, यहीं का ही हिस्सा हो गया हूँ। I was familiar with every bit of it. I knew every mark and dent on a, on the whitewashed wall and on the uneven floor and the ceiling with its moth-eaten rafters.
और वो इतने टाइम से उस जेल में रह रहे थे तो वो उस जेल के हर कोने से वाकिफ़ थे। कैसे? अब एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ। अगर आपको सपोज़ आपके खुद के घर में ही बंद कर दिया जाए कमरे में, तो एक साल के लिए अगर बंद कर दिया जाए आपको और कभी भी बाहर निकलने का परमिशन ही नहीं हो, तो क्या होगा? आप ना आपके ना आपको फ़ोन दिया जाए, ना टीवी हो, कोई भी ऐसी फैसिलिटी नहीं हो जिसको आप देख सको, एंटरटेन हो सको, तो क्या करोगे आप? बैठे बैठे बस चार दीवारी को बस निहारते ही रहोगे। और एक साल तक अगर आप यही काम कर रहे हो कि सिर्फ वहाँ बैठे हो और देख रहे हो, आपके पास क्योंकि करने के लिए कोई काम तो है ही नहीं, तो क्या करोगे? बस देखते रहोगे। तो आपको याद हो जाएगा एक एक चीज़ की इस कोने में क्या है, इस दीवार पे ये निशान है या इस ज़मीन पे ये खड्डा है। तो वैसे ही उन्हें इतना समय वहाँ बिता के जेल में साढ़े चौदह महीने क्या हो गया, सब कुछ याद हो गया कि इस दीवार पे यहाँ एक डेंट है, डेंट मतलब मार्क, निशान, इस दीवार पे यहाँ खड्डा है, यहाँ दीवार कीड़ों ने खाई हुई है। मॉथ ईटन रैफ्टर्स, मॉथ क्या होते हैं? कीड़े, ईटन मतलब खाना और रैफ्टर्स मतलब छत। जब छत में कीड़े लग जाते हैं, लकड़ी की छत देखी होगी आपने, लकड़ी की छत में, लकड़ी में जब कीड़े लग जाते हैं तो कीड़े लकड़ी को खाना स्टार्ट करते हैं, तो उसमें क्या हो जाते हैं? खड्डे। तो वो एक एक खड्डा और एक एक मार्क सब कुछ उन्हें याद हो गया था। In the little yard outside I greeted little tufts of grass and odd bits of stones as old friends. और जैसे ही वो जेल का गेट खोलते तो वो बाहर क्या देखते? छोटे छोटे घास के गुच्छे और पत्थर। तो उन्हें ऐसा लगता कि वो मेरा welcome कर रहे हैं। अब welcome तो हालांकि पत्थर और वो कोई करते नहीं है welcome घास, लेकिन आ, अब वहाँ फूल तो थे नहीं जो हम बोल सके कि फूलों से फूलों ने उनका स्वागत किया। तो जैसे ही वो गेट खोलते तो उन्हें ऐसे लगता कि घास और पत्थर उनका स्वागत कर रहे हैं, क्योंकि फूल तो थे नहीं, घास और पत्थर ही थे, तो घास और पत्थर उन्हें ऐसे लगता कि मेरा स्वागत कर रहे हैं। I was not alone in my cell, for several colonies of wasps and hornets lived there. और वो वहाँ अकेले नहीं थे, वहाँ बहुत सारे कीड़े मकोड़े, ततैया, मधुमक्खियों के कॉलोनीज थे। कॉलोनीज मतलब उन्होंने छत्ते बना रखे थे और गुच्छों में वो वहाँ रहते थे। And many lizards found a home behind the rafters. और बहुत सारी छिपकलियाँ थी जो अपने बिलों में रहती थी, दीवारों के कोनों में देखा होगा ना, खड्डे होते हैं वहाँ छिपकलियाँ घुस जाती है। तो वो क्या करती थी छिपकलियाँ, शाम को बाहर निकलती थी शिकार करने के लिए चुपचाप से और वापस चली जाती।
Emerging in the evenings in search of prey. जैसा मैंने बताया, शाम को निकलती शिकार के लिए, खाना खाने के लिए छिपकलियाँ। If thoughts and emotions leave their traces behind in the physical surroundings, the very air of that cell must be thick with them and they must cling to every object in that little space. अब ये जो लाइन है, ये जो लाइन्स हैं, ये ध्यान से सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका डीप मीनिंग है। जवाहरलाल नेहरू कह रहे हैं अगर विचार और इमोशंस, थॉट्स, हमारे जो थॉट्स हैं, हम जो फील कर रहे हैं, उनका अगर ट्रेस, निशान, अगर हम जो भी फील कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं, वो अगर निशान छोड़ जाएं पीछे हमारे, तो हमारे आसपास का वातावरण, जो जेल की जो हवा है वहाँ, वो इतनी भारी हो जाएगी कि वो जेल में मौजूद हर चीज़ से टकराने लग जाएगी। बहुत डीप मीनिंग है इसका। इसका क्या मतलब हुआ कि उनके जो थॉट्स थे, उनके जो विचार थे और जो इमोशंस थे, जो वो फील कर रहे थे, वो इतने हैवी थे और इतने स्ट्रॉन्ग थे कि वो बोल रहे हैं अगर मेरे विचार और मेरे इमोशंस बाहर निकलें और इस वातावरण में घुल जाएं तो यहाँ की जो हवा है वो बहुत भारी हो जाएगी और भारी इतनी हो जाएगी कि जेल में मौजूद हर चीज़ से वो टकराने लग जाएगी। तो कंप्लीट हुआ हमारा फर्स्ट पैराग्राफ। फर्स्ट पैराग्राफ में हमें क्या पढ़ा कि जवाहरलाल नेहरू जो थे वो साढ़े चौदह महीने देहरादून की जेल में रहे, जहाँ उन्हें छोटा सा कमरा दिया गया। उस छोटे से कमरे में वो थे और क्या देखा उन्होंने वहाँ पर, उन्हें सब कुछ याद हो गया था इतने टाइम रहकर कि मेरे इस जेल में कहाँ कौन सा निशान है, कहाँ कौन से कीड़े रहते हैं, कहाँ कौन सा घोंसला है, सब कुछ उन्हें याद हो गया। और वो एंड में एक बात कहते हैं कि अगर मेरे विचार और मेरे इमोशंस अगर अपने ट्रेसेस, निशान पीछे छोड़ जाए तो जेल का वातावरण, जेल की हवा इतनी भारी हो जाएगी कि यहाँ पर मौजूद हर चीज़ से वो टकराने लग जाएगी। तो वो था फर्स्ट पैराग्राफ में। अब आते हैं हमारे सेकंड पैराग्राफ पे। I had better cells in other prisons, but in Dehradun I had one privilege which was very precious to me. अब वो बता रहे हैं कि मैं और भी जेलों में रह के आया हूँ जहाँ पे और अच्छे रूम बने हुए हैं, सेल बने हुए हैं अच्छे, लेकिन देहरादून में मुझे एक प्रिविलेज, एक खास विशेष अधिकार मिला हुआ था। अब वो प्रिविलेज था क्या, वो हम आगे पढ़ेंगे। और मैंने समरी में बताया हो वो प्रिविलेज क्या था, अगर आपको याद हो तो। वो प्रिविलेज ये था कि उनको सुबह और शाम वॉक करना अलाउड था सौ मीटर के दायरे में।
जो हम पढ़ने जा रहे हैं अभी। The gaol proper was a very small one. जो जेल का हिस्सा था वो बहुत ही छोटा था। And we were kept in an old lockup outside the gaol walls. और जेल की दीवारों के अंदर हमको एक छोटे से पुराने लॉकअप में रखा था। But within the gaol compound, लेकिन वो जेल के दायरे में ही था। This place was so small that there was no room to walk about in it. और जैसे कि आप देख सकते हैं लॉकअप कितना छोटा होता है कि आप वहाँ चल भी नहीं सकते। तो वो बोल रहे हैं कि वो इतनी छोटी और इतनी सकड़ी जगह थी, इतनी छोटी सी जेल थी कि वहाँ हम चल भी नहीं सकते थे अंदर। And so we were allowed morning and evening to go out and walk up and down in front of the gate, a distance of about 100 yards. तो उनको अलाउड था सुबह और शाम निकलना, बाहर वॉक करना, लेकिन सिर्फ 100 गज के दायरे में। We remained in the gaol compound, but this coming outside the wall gave us a view of mountains and the fields and public road at some distance. हालांकि बाहर निकल के वो रहते तो जेल के दायरे में ही थे, लेकिन जैसे ही वो बाहर निकलते तो वो क्या देखते? पर्वत, रोड और फील्ड्स। फील्ड्स मतलब बड़े-बड़े खुले मैदान। ऐसा, ऐसा नज़ारा उनको देखने को मिलता। वहाँ हिमालय पर्वत थे। अब देहरादून नॉर्थ ईस्ट साइड है, तो वहाँ पे वो हिमालय से घिरा हुआ है, तो वहाँ बाहर निकलते एक सुंदर सा नज़ारा मिलता था उन्हें हिमालय पर्वत का। This was not a special privilege for me. It was common for all A and B class prisoners kept at Dehradun. अब वो बोल रहे हैं सिर्फ विशेष अधिकार मेरे लिए नहीं था, वो ए और बी क्लास के जो प्रिजनर्स थे, ए और बी क्लास के जो कैदी थे, उनके लिए भी था। अब ए और बी क्लास के कैदी कौन होते हैं? जिनको थोड़े बहुत कुछ विशेष अधिकार होते हैं। जो उनसे भी निचले स्तर पे कैदी होते हैं उन्हें ये अधिकार नहीं मिलता। ए और बी क्लास के कैदियों को ही अधिकार मिला हुआ था। कौन सा? जेल से बाहर निकल के टहलने का। Within the compound, but the outs but outside the gaol walls, there was another small building called the European lockup. हमारे जेल के दायरे में ही, लेकिन थोड़ी दूर पर एक और लॉकअप था जिसका नाम था यूरोपियन लॉकअप। यूरोपियन क्यों नाम था? क्योंकि वहाँ यूरोप के लोगों को, यूरोप के कैदियों को, लोगों को नहीं, कैदियों को वहाँ पर बंद करके रखा हुआ था। This had no enclosing walls and a person inside the cell could have a fine view of the mountains and the life outside. और जो यूरोपियन का, यूरोपियन कॉन्विक्ट्स, यूरोपियन कैदियों का जो लॉकअप था, उनके, उनका जो लॉकअप था इतना सख्त नहीं था। जवाहरलाल नेहरू का लॉकअप बहुत सख्त था, उनके अंदर से जेल के रूम से बाहर का कुछ नहीं दिखता था। वो जब बाहर आते थे सुबह और शाम को टहलने, तभी उनको सब कुछ दिखता था, बाहर का व्यू। लेकिन यूरोपियन लॉकअप में से बाहर का सब कुछ अच्छे से विजिबल था, सब कुछ वो लोग अच्छे से देख सकते थे, पहाड़, रोड, घास के मैदान, उनको सब कुछ देखने को मिलता था। European convicts and others kept here were also allowed to walk in front of the Gaol Gate every morning and evening. और जो यूरोपियन दोषी थे यूरोप के, उनको भी अलाउड था कि वो बाहर निकले सुबह और शाम और टहलें। ऐसा कुछ था यूरोपियन लॉकअप कि उनके कमरे से, खिड़कियों में से वो सब कुछ देख सकते थे। तो हमने क्या पढ़ा पिछले पैराग्राफ में, थोड़ी सी समरी ले लेते हैं, जान लेते हैं कि जो हमारे जवाहरलाल नेहरू जी थे उनको जिस सेल में रखा गया, जिस जिसमें उनको रखा गया जेल में, वहाँ पर कोई स्पेशल प्रिविलेज नहीं था। सिर्फ एक स्पेशल प्रिविलेज था, क्या था कि उनको बाहर निकलना अलाउड था, सुबह और शाम को वॉक करना अलाउड था। क्यों? क्योंकि जहाँ उनको रखा था वो सिर्फ छोटा सा सेल था, जेल, जहाँ वो चल भी नहीं सकते थे, इसीलिए उनको अलाउड था कि वो सुबह और शाम निकल के टहल सके। अब जब वो निकलते तो क्या देखते बाहर? सुंदर नज़ारे। नज़ारों में क्या देखते? हिमालय, रोड और बड़े-बड़े खुले मैदान। और ये प्रिविलेज सिर्फ उन्हें ही नहीं था, ए और बी क्लास के प्रिजनर्स को भी था और यूरोपियन कॉन्विक्ट्स, यूरोपियन जो कैदी थे उनको भी था। तो ये पढ़ा हमने सेकंड पैराग्राफ में। अब बढ़ते हैं थर्ड पैराग्राफ की तरफ। Only a prisoner who has been confined for long behind high walls can appreciate the extraordinary psychological value of these outside walks and open views. सिर्फ एक कैदी ही जान सकता है थोड़ी देर बाहर निकलने की वैल्यू। तो इस सेंटेंस में वो यही कह रहे हैं कि जब किसी को कैद करके रख, रखते हैं तो वही इंसान थोड़ी देर बाहर निकलने की वैल्यू जान सकता है। ओनली अ प्रिजनर, बंदी, हु हैज़ बीन कन्फाइंड, जिसको बंद करके रखा है for the, for behind high walls, बड़ी बड़ी दीवारों के अंदर जिसको बंद करके रखा है, कैन अप्रिशिएट, सिर्फ वो ही तारीफ कर सकता है थोड़ी देर बाहर निकलने की परमिशन को। The extraordinary psychological value of these outside walks and open views. अब क्योंकि इतने लंबे समय तक वो जेल के अंदर बंद थे तो उन्हीं को ही इसकी असली वैल्यू पता थी कि बाहर निकलना आखिर क्या होता है। हम लोग तो अप्रिशिएट नहीं कर सकते क्योंकि हम लोगों को तो रोज़ बाहर निकलने का मौका मिलता है, लेकिन वो ही इस बात का असली महत्व जान सकता है जिसको बहुत लंबे समय के लिए बड़ी-बड़ी दीवारों के अंदर कैद कर दिया गया हो। I loved these outings, और उनको ये बाहर निकलना, ये छोटी-छोटी थोड़ी-थोड़ी देर के लिए बाहर निकलना उनको बहुत पसंद था। And I did not give them up even during the monsoon. और वो कोई भी मौका नहीं छोड़ते थे बाहर निकल के घूमने का, चाहे बारिश हो, मानसून, चाहे बारिश हो, चाहे कितना तूफान आ रहा हो बारिश में, वो बाहर निकल के घूमते थे।
When the rain came down for days in torrents and I had to walk in ankle deep of water. और जब बारिश पड़ती थी तो क्या होता था, बह के पानी आता था। पानी आता था तो वहाँ पानी भर जाता था जेल में, और कितना भर जाता था, एंकल डीप ऑफ वाटर, मतलब उनके पाँव डूब जाते थे, इतना इतना पानी वहाँ भर जाता था और फिर भी वो बाहर निकल के वॉक करते थे। I would have welcomed the outing in any place, but the sight of the towering Himalayas nearby was an added joy which went a long way to removing the weariness of prison. ये कह रहे हैं कि मैं कहीं और भी होता ना तो भी मैं अप्रिशिएट करता इस बात को कि मुझे बाहर निकलने का मौका मिल रहा है, लेकिन इस, इस जगह की खास बात ये थी कि यहाँ बाहर निकलते से क्या देखने को मिलता, बड़े-बड़े हिमालय पर्वत, टावरिंग, टावरिंग का मतलब विशाल, विशाल हिमालय पर्वत उनको देखने को मिलते, और जो क्या करते, इनका एकदम से मूड चेंज कर देते थे। Removing the weariness of prison, मतलब जेल में रहकर इंसान थक जाता है, उसका मूड ख़राब हो जाता है, तो जैसे ही वो बाहर निकलते तो उनका मूड एकदम से ठीक हो जाता, ये पर्वत, विशाल पर्वत देखकर। It was my good fortune that during the long period when I had no interviews and when for many months I was quite alone, I could gaze at these mountains that I loved. और वो कहते थे ये मेरा सौभाग्य है कि जब मेरे इंटरव्यूज़ नहीं हुआ करते थे तो मैं बाहर निकल के सिर्फ इन पर्वतों को ही देखता रहता था, क्योंकि जब इनके इंटरव्यूज़ हुआ करते थे तब इन्हें बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, जेल के अंदर ही इंटरव्यू होते थे और इनका टाइम वहीं ख़त्म हो जाता और फिर वापस इनको लॉकअप में बंद कर दिया जाता था। तो ये कहते थे कि मेरा सौभाग्य था जब लंबे समय तक मेरा कोई इंटरव्यू लेने नहीं आता और मुझे सिर्फ हिमालय को निहारने का मौका मिलता। I could not see the mountains from my cell, but my mind was full of them and I was ever conscious of their nearness and a secret intimacy seemed to grow between us. ये कह रहे हैं जब मैं जेल के अंदर बंद होता था उस समय के लिए मेरे सेल में से माउंटेन्स दिखाई तो नहीं पड़ते थे, क्योंकि इनका काल कोठरी जैसा जेल था जहाँ कोई खिड़की थी नहीं। तो कह रहे हैं कि लेकिन फिर भी उसके बाद भी मैं हिमालय और खुद में वो नज़दीकी, नियरनेस, नियरनेस का मतलब नज़दीकी महसूस कर पाता था, उनको फील कर पाता था, चाहे वो बंद थे अंदर फिर भी वो फील कर पाते थे कि हिमालय मेरे कितने नज़दीक हैं।
Flock of birds have flown high and away. A solitary drift of clouds too has gone wandering on. पक्षियों का झुंड ऊपर से बहकर जा रहा था ऐसे। खूब सारे पक्षी ऊपर से बहते हुए, उड़ते हुए जा रहे थे। सॉलिटरी ड्रिफ्ट ऑफ़ बादल का एक एकांत बड़ा, खूब सारे बादल जो थे, वो चुपचाप जाते जा रहे थे और वो नीचे देख रहे थे कि क्या हो रहा है। ये ये सारे उनके थॉट्स हैं कि जो बादल जा रहे हैं, वो वॉन्डर करते हुए जा रहे हैं वॉन्डरिंग ऑन हैरान होते हुए जा रहे हैं। तो बादल निकल जाते हैं, पक्षी निकल जाते हैं and I sit alone with Ching Ting peak और वो खुद वहाँ पे अकेले बैठे रह जाते हैं विद चिंग टिंग पीक चिंग टिंग पर्वत की शिखर का नाम है, जिसको बोला है चिंग टिंग। We never grow tired of each other the mountain and I वो और माउंटेन कभी भी एक दूसरे को देखते देखते बोर नहीं हुए। तो ये उनकी एक एक तरीका है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, वो हर चीज़ को एक पोयम के अंदाज में लिखते थे। तो यही उन्होंने लिखा है कि पक्षी ऊपर से उड़ते हुए जा रहे हैं, बादल भी हैरान होते हुए जा रहे हैं देखते हुए, और मैं चुपचाप से बैठा हूँ और क्या देख रहा हूँ? एक पर्वत की शिला को, शिला नहीं, शिखर को, जो कि बहुत बड़ा है, और वो और मैं एक दूसरे से कभी बोर नहीं हो रहे। तो क्या पढ़ा हमने थर्ड पैराग्राफ में? थर्ड पैराग्राफ में जवाहरलाल नेहरू जी कह रहे हैं कि एक कैदी ही जान सकता है थोड़ी देर बाहर निकलने की कीमत, खुले में घूमने की कीमत। तो जब भी उन्हें परमिशन मिलती थोड़ी देर बाहर निकलने की तो वो कोई भी मौका नहीं छोड़ते। वो चाहे बारिश हो, मानसून हो, कितना ही पानी बह रहा हो, वो बाहर जाते और आराम से बैठ जाते और पर्वत को निहारते रहते। अब हम बढ़ते हैं हमारे पैराग्राफ फोर्थ पर। I am afraid I cannot say with the poet Li Ti Po that I never grew weary even of the mountain. वो डरे हुए हैं और इस पोएट से जिसका नाम है ली टी आई पो, वो उसको नहीं कहना चाहते कि, क्या नहीं कहना चाहते कि वो पर्वत को देखते देखते कभी भी बोर नहीं हुए। But that was a rare experience और उनके लिए बहुत अद्भुत अनुभव था। And as a rule I found great comfort in its proximity और पर्वत और उनके बीच जो निकटता थी उसमें उन्हें एक अलग ही कंफर्ट फील होता। कंफर्ट मतलब आराम, आनंद, एक अलग ही आनंद फील होता था। Its solidity and calm looked down upon me with the wisdom of a million years. और जो पर्वत की जो मजबूती है, पर्वत आपने देखा है ना कितना मजबूत होता है, तो पर्वत की जो मजबूती है और काम, पर्वत एकदम शांत होता है, तो उन्हें ऐसा प्रतीत होता कि उसका जो शांत स्वभाव है और उसकी जो मजबूती है इतने सालों की, वो मुझ पर आके वो मुझे दे रहा है। उसे, उन्हें ऐसा प्रतीत होता कि मैं अंदर से मजबूत हो रहा हूँ और मैं अंदर से शांत हो रहा हूँ। उन्हें इतना अच्छा फील होता उस पर्वत को देख के। And mocked at my varying moods, और मेरे जब भी बदलते हुए मूड होते तो पर्वत मुझे हंसा देता। हंसा देने से इस लाइन का मतलब है कि उन्हें खुश कर देता। And soothed my fevered mind, और फीवर्ड माइंड होता है जब हम किसी चीज़ से दुखी होते हैं या परेशान होते हैं तो हमें दिमाग का बुखार चढ़ जाता है, मतलब हमारा माइंड फीवर्ड हो जाता है। तो जेल में रहकर जेल के वातावरण से उनका दिमाग बहुत बोर और बहुत परेशान हो गया था। तो जो पर्वत का जो नज़ारा था वो उन्हें इतना अच्छा लगता था कि उसको देख के इन्हें सुकून मिलता था। तो आगे बढ़ते हैं पैराग्राफ फिफ्थ पर। Spring was very pleasant in the Dehradun and it was a far longer than in the plains below. अब जबकि देहरादून ऊपर है नॉर्थ ईस्ट में, तो वहाँ जो बाहर का मौसम था वो बहुत लंबे समय तक चलता था। तो वो कह रहे हैं कि स्प्रिंग का जो मौसम था, वसंत का मौसम बहुत सुखद होता था क्योंकि चारों तरफ ग्रीनरी, हरियाली रहती थी और काफ़ी लंबे समय तक देहरादून में स्प्रिंग चलता था। The winter had denuded almost all the trees of their leaves and they stood naked and bare. और सर्दी इस पेड़ों का क्या हाल कर देती थी? ऐसा पेड़ों को बिल्कुल उनमें से पत्तियां गायब हो जाती, पेड़ एकदम बेर खाली हो जाते और नेकेड, ऐसा प्रतीत होता कि पेड़ नंगे हैं। Even four magnificent peepal trees which stood in front of the Gaol gate, much to my surprise, dropped nearly all their leaves. और जो जेल के पीछे जो चार बड़े-बड़े, जेल के गेट के पीछे चार बड़े-बड़े पीपल के पेड़ थे, वो भी एकदम खाली हो गए थे। Gaunt and cheerless they stood there, दुर्बल और उदास जैसे वो वहाँ खड़े थे। Till the spring air warmed them up again and sent a message of life to their innermost cell. और जब तक बाहर आती तब तक वो वहाँ ऐसे दुर्बल उदास खड़े रहते और जैसे ही बाहर आती तो उनमें से ऐसे लगता कि एक नया जीवन निकल के आ गया हो। बाहर के मौसम में क्या होता है, एकदम से पेड़ हरे भरे हो जाते हैं, उनमें नई पत्तियां, नए फूल आने लग जाते हैं। तो वैसा ही वहाँ हुआ। Suddenly there was a stir both in the peepals and the other trees, and air of mystery surrounded them as a secret of operations going on behind the scenes. और अचानक से क्या हुआ, बाहर के मौसम में हवा आई और एक रहस्यमयी हवा आई और क्या हुआ, एकदम से उनके अंदर जान फूंक के चली गई। जान फूंकना मतलब सर्दी में वो पेड़ क्या थे, एकदम खाली और बिना पत्तियों के, और जैसे ही स्प्रिंग आई तो ऐसे प्रतीत हुआ कि उनमें जान आ गई हो।
I would be startled to find little bits of green peeping out all over them. और वो देख पा रहे थे कि छोटी छोटी हरी हरी पत्तियाँ उनमें से निकल रही है। It was a gay and cheering sight और वो जो नज़ारा था वो बहुत दिल को खुश कर देने वाला था। And then very rapidly the leaves would come out in the millions and glisten in the sunlight. और फिर फटाफट से क्या होता है, कुछ दिन बाद जल्दी जल्दी पत्तियाँ निकलती है और जब सनलाइट उन पे पड़ती है, सूरज की रोशनी उन पे पड़ती है, तो वो एकदम से चमक उठती हैं। And play about in the breeze, और जैसे हवा लगती है तो वो ऐसा प्रतीत होता है कि वो खेल रही हैं। क्योंकि आपने कभी देखा होगा पेड़ों को, उनमें जब हवा चलती है, जब हवा चलती है तो पेड़ ऐसे कैसे हिलते हैं, ऐसा प्रतीत होता है कि पत्तियां और पेड़ आपस में खेल रहे हैं एक साथ। How wonderful is the sudden change from bud to leaf. वो कह रहे हैं कि कैसे एक बड छोटे से खाली पतझड़ जैसा प्रतीत हो रहा था एक पेड़ विंटर में, क्योंकि पूरा नंगा हो चुका था वो पौधा, कैसे वो खाली पेड़ में से एक बड़े पेड़ में तब्दील हो गया, घने पेड़ में तब्दील हो गया, तब्दील हो गया। बड टू लीफ, बड होता है जब कुछ चीज़ उगती है तो वो छोटी सी कली के जैसे होती है, फिर उग के जब बड़ी हो जाती है तो उसमें पत्तियां निकल आती है। तो वो बोल रहे हैं कि वो कितना देखना कितना अच्छा लग रहा था कि पहले तो एक छोटा सा छोटी सी कली थी और फिर फूल उसमें तब्दील हो गई। आगे बढ़ते हैं पैराग्राफ सिक्स पर। I had never noticed before that fresh mango leaves are reddish brown, russet colored, remarkably like the autumn tints on the Kashmir hills. और वो कह रहे हैं कि मैंने कभी भी ऐसा नोटिस नहीं करा कि जो आम की पत्तियां होती हैं वो रेडिश ब्राउन की कलर में होती है। रेडिश ब्राउन कैसा कलर होता है? जब आपने देखा होगा किसी आयरन की चीज़ पे जंग लग जाती है तो उसका कलर ऐसे जंग वाला हो जाता है, ऑरेंज या रेडिश या ब्राउनिश कलर। तो उन्होंने कहा कि मैंने कभी भी नोटिस नहीं किया था कि आम की पत्तियां जो निकलती है वो रेडिश ब्राउन कलर की होती हैं, रसेट कलर्ड, ऐसा कलर, ये देख रहे हैं आप, ऐसा ऑरेंजिश और ब्राउनिश कलर, इस कलर की वो पत्तियां दिख रही थी। Remarkably like the autumn tints on the Kashmir hills. और उन्हें ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे कश्मीर के जो पहाड़ होते हैं, पतझड़ के टाइम कश्मीर के पहाड़ कैसे दिखते हैं, बिल्कुल ऐसे दिखते हैं। उनमें से जो बर्फ़ होती है वो गिर जाती है नीचे और वो ऊपर से ऐसे ब्राउन ब्राउन से दिखते हैं, ऑरेंज ब्राउन कलर के। तो ऐसा ही उन्हें लग रहा था कि जो आम की पत्तियां हैं, जो उन्होंने पहले कभी भी नोटिस नहीं करी थी कि आम की जो पत्तियां हैं वो रेडिश ब्राउन कलर की हैं। But they change colour soon and become green. और थोड़े समय बाद क्या हो जाता है, वो पत्तियां अपना कलर चेंज कर देती है और ग्रीन बन जाती हैं।
तो सिक्स पैराग्राफ में हमने क्या देखा कि उन्होंने पहले कभी नोटिस नहीं किया आम की पत्तियों को कि वो कैसे जब वो निकलती हैं तो वो रेडिश ब्राउन कलर की होती है और फिर थोड़े टाइम बाद वो ग्रीन कलर की हो जाती हैं। अब बढ़ते हैं हमारे पैराग्राफ सेवन पर। The monsoon rains were always welcome for they ended the summer heat. और हमेशा वो मानसून रेन्स का स्वागत करते थे बारिश के मौसम का। क्यों? क्योंकि वो क्या करती, गर्मी की जो तपती हुई धूप थी, जो गर्मी थी, उसको वो हटा देती, एकदम गायब कर देती थी, ख़त्म कर देती। बारिश क्या करती है, गर्मी एकदम ख़त्म कर देती है बारिश। But one could have too much of a good thing and Dehradun is one of the favoured haunts of the rain god. वो कह रहे हैं कि देहरादून इंद्र, देहरादून पर इंद्रदेव का आशीर्वाद था। क्यों था इंद्रदेव का आशीर्वाद? क्योंकि within the first five or six weeks of the break of the monsoon, we would have about 50 or 60 inches of rain. क्योंकि पहले ही पाँच या छः हफ्ते में देहरादून में पचास और साठ इंचेस की बारिश हो जाती थी। तो वो कह रहे हैं ऐसा प्रतीत होता कि देहरादून पे इंद्रदेव का आशीर्वाद है, क्योंकि पहले ही पाँच या छः हफ्ते में उसमें पचास या साठ इंचेस की बारिश हो जाती। And it was not pleasant to sit cooped up in a little narrow place trying to avoid the water dripping from the ceiling or rushing in from the windows. और वो कह रहे हैं मुझे इस बात से बिल्कुल भी आनंद नहीं आता कि जब बारिश आती तो क्या होता था, उनकी जेल में अंदर पानी आ जाता था, खिड़कियों से पानी आता था, छत से पानी टपकता था और उनको एक कोने में बंद होके बैठ जाना पड़ता था। तो उन्हें इस बात से बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था कि उन्हें इस मौसम में एक कोने में छुपकर बंद होकर बैठना पड़ रहा है। तो आगे बढ़ते हैं हमारे एट्थ पैराग्राफ पर। ऑटम अगेन वाज प्लेजेंट, और फिर ऑटम, जब ऑटम पतझड़ का सीज़न आता तो उन्हें वो अच्छा लगता। And so was the winter except when it rained. तो वो कह रहे हैं सिर्फ बारिश के अलावा पतझड़, रेन, गर्मी, स्प्रिंग, ये सारे मौसम उन्हें अच्छे लगते हैं, बस क्या अच्छी नहीं लगती? बारिश। क्यों? क्योंकि हमने सेवेंथ पैराग्राफ में देखा कि उन्हें बारिश इसलिए अच्छी नहीं लगती क्योंकि उनकी जेल में अंदर पानी आ जाता था, छत टपक रही होती थी और उनको कोने में छुपकर बैठ जाना पड़ता था। With thunder and rain and piercing cold winds, One longed for a decent habitation and a little warmth and comfort. वो कह रहे हैं कि जब बारिश आती थी तो इतनी ठंडी हवाएँ चलती थी कि हमको ऐसे लगता कि हम एक कंफर्ट, एक आरामदायक जगह में जाकर बैठ जाएँ, क्योंकि जेल में कंफर्ट तो होता नहीं है। जेल का माहौल आपको पता ही है कैसा होता है। तो उन्हें ऐसा लगता था कि इतनी ठंडी हवाओं में बारिश के मौसम में ऐसी कहीं जो कोई कोई जगह मिल जाए जहाँ कर वो जाकर बैठ जाएँ। Occasionally, occasionally there would be a hailstorm with hailstones bigger than marbles coming down on the corrugated iron roofs and making a tremendous noise. और कभी-कभी क्या होता, बारिश के मौसम में ऐसे ओले गिर पड़ते थे। इतने बड़े-बड़े ओले जब गिरेंगे तो वो क्या क्रिएट करेंगे? नॉइज। हम ओलों को इंग्लिश में बोलते हैं हेल स्टोन्स। तो जब बर्फ़ की जो बारिश होती है, हेल स्टॉर्म होती है, तो वो अपने साथ लाती थी बर्फ़ के ओले, इतने बड़े-बड़े मार्बल जैसे मार्बल देखे ना, कंकड़ आपने मार्बल के, उन कंकड़ों से भी बड़ी साइज के ओले होते थे और उनकी आयरन रूफ पे, ये जो छप्पर है इनको आयरन रूफ्स कहते हैं इंग्लिश में। तो जो छप्पर है ना, ये लाइन देख रहे हैं आप ऐसे जा रही है, ये जो नालीदार छप्पर है, नाल, ये लाइन ऐसे लग रहा है कि नाली बनी हुई है, इन पर जब गिरते तो ऐसी आवाज़ होती something like an artillery bombardment. तो वो इतनी तेज़ी से जब कोई चीज़ ऊपर गिरेगी और आपके ऊपर छप्पर है तो वो ऐसी आवाज़ होती कि जैसे लगता कि कहीं गोलियां चल रही हो। तो वो जहाँ रहते थे ऊपर से छप्पर की दीवार थी और ऐसे लगता कि गोलियां चल रही थी। तो एट्थ पैराग्राफ में हमने क्या पढ़ा? एट्थ पैराग्राफ में हमने ये पढ़ा कि इन्हें बारिश के अलावा बाकी सारे सीज़न पसंद थे। बारिश में इनको ऐसा लगता कि मैं कहीं ऐसी जगह जाकर बैठ जाऊं, ऐसी जगह जाके निवास ले लूं जहाँ पे मुझे आराम मिले, लेकिन जेल में ऐसा आराम तो नसीब होता नहीं था। और कभी-कभी क्या होता था, बहुत ज़ोर से ओले गिरते इनके ऊपर, इनके ऊपर नहीं, ऊपर जो छत होती है, छप्पर की छत बनी हुई थी, तो इतनी ज़ोर से कुछ गिरेगा ऊपर से तो बहुत तेज़ आवाज़ होती थी और वो आवाज़ ऐसे प्रतीत होती थी कि जैसे कोई गोलियां चला रहा है। तो आज हम पढ़ेंगे एट्थ पैराग्राफ तक, आगे का हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। मुझे पूरी उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आया होगा। एक बार फिर से गो थ्रू कर लेना। बाकी थैंक यू.